नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैया लाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with kl sir में। दोस्तों आज फिर आपके सामने हाजिर हूं राजस्थान जीके के प्रश्नों को लेकर। दोस्तों ये प्रश्न राजस्थान की सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है, रीट, पटवारी, एलडीसी जो भी है, सेकंड ग्रेड, पटवारी, एसआई, कांस्टेबल, इस प्रकार से सभी परीक्षाओं में आए हुए प्रश्नों का संकलन लेकर आया हूं। तो वीडियो की इंपॉर्टेंस आप जान सकते हैं, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, वीडियो को पूरा देखिए। चलिए दोस्तों, पहला प्रश्न है, अगर आपने अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। पहला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान दिवस मनाया जाता है तीस मार्च को, छब्बीस जनवरी को, तीस अक्टूबर को, चौदह नवंबर को। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, तीस मार्च को। दोस्तों वीडियो का आखिर में कमेंट में जरूर बताकर जाना कि आपके कितने सही हुए और प्रश्न आपको कैसे लगे। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहते हैं? कांस्टेबल दो हज़ार तेरह में आ चुका है। कुर्जा, साइबेरियन सारस, गोडावण, चिंकारा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, गोडावण। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तीन, स्थिति के अनुसार जो युग्म अन्य से भिन्न है वह है। आर एस उन्नीस सौ निन्यानवे में आ चुका है। अलवर, भरतपुर, बीकानेर, गंगानगर, जैसलमेर, जालोर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, जैसलमेर, जालोर। दोस्तों अलवर, भरतपुर, बीकानेर, गंगानगर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, इनकी सीमाएं आपस में टच होती है, जबकि जैसलमेर जालोर की नहीं होती है, इनके बीच में बाड़मेर पड़ता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चार, दौसा नया जिला कब बना? जेल प्रहरी दो हज़ार सत्रह में आ चुका है, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ नब्बे और उन्नीस सौ बानवे। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, उन्नीस सौ इक्यानवे। दस अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को बारह दौसा राजसमंद, ये तीन जिले बने थे, तो विकल्प नंबर एक अपना सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर पाँच, राजस्थान का सत्ताईसवां जिला कौन सा बनाया गया था? पी टेट दो हज़ार नौ में आ चुका है, हनुमानगढ़, राजसमंद, धौलपुर, टोंक। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, धौलपुर, सत्ताईसवां जिला धौलपुर बनाया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर छः, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का है। आर एस दो हज़ार सोलह, सेकंड ग्रेड दो हज़ार ग्यारह और दो हज़ार अट्ठारह, इस प्रकार तीन बार परीक्षाओं में आ चुका है। दस पॉइंट इकतालीस परसेंट, ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट, पाँच पॉइंट छः परसेंट, दस प्रतिशत। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, दस पॉइंट इकतालीस परसेंट। राजस्थान का जो क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर, वो राज भारत के क्षेत्रफल का दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सात, राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार है। असिस्टेंट जेलर दो हज़ार चार, सेकंड ग्रेड दो हज़ार अठारह में आ चुका है। तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी से तीस डिग्री बारह मिनट, तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी से तीस डिग्री बारह उत्तरी, तीस डिग्री तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी से तीस डिग्री बारह उत्तरी और तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी से चालीस डिग्री इक्कीस उत्तरी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है।
दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर आठ, राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई है। मोटर व्हीकल और एसआई 2002 में ये प्रश्न आ चुका है। पाँच हज़ार इक्यानवे किलोमीटर, पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर, पाँच हज़ार दो सौ नब्बे किलोमीटर, पाँच हज़ार नब्बे किलोमीटर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर नौ, राजस्थान के किस जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं मिलती है? कांस्टेबल 2007 में आ चुका है। बाड़मेर, बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं लगती है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर दस, राजस्थान के जिस जिले से अधिकतम जिलों की सीमा स्पर्श करती है वह है? फर्स्ट ग्रेड टीचर 2016 में आ चुका है। पाली, अजमेर, भीलवाड़ा, नागौर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, पाली। दोस्तों स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा है, अगर आपको ज़्यादा लगे तो थोड़ा हल्की से कम करके देख सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर ग्यारह, राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला है। असिस्टेंट जेलर 2004 में आ चुका है। भरतपुर, धौलपुर, अलवर, दौसा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, धौलपुर। राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला धौलपुर है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर बारह, सिरोही क्षेत्र की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? कांस्टेबल 2013, कॉलेज व्याख्याता 2016 में आ चुका है। भाकर, भोराट, गिरवा, सांगलिया। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, भाकर। सिरोही क्षेत्र की जो पहाड़ियां हैं उन्हें स्थानीय भाषा में भाकर कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तेरह, बांसवाड़ा और डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? कांस्टेबल 2013 में आ चुका है। कांठल, भाकर, गिरवा, मेवल। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, मेवल। बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को मेवल के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चौदह, राजस्थान के किस प्रदेश में बीहड़ मिलते हैं? आर एस दो हज़ार बारह में आ चुका है। Banas basin, Mahi basin, Luni basin, Chambal basin. तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, चंबल बेसिन। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, राजस्थान के जिस जिले में सूर्य किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है वह जिला है। सेकंड ग्रेड 2006 में आ चुका है। बांसवाड़ा, जैसलमेर, श्रीगंगानगर, धौलपुर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, श्रीगंगानगर। गंगानगर में सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती है अन्य की अपेक्षा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सोलह, लाठी श्रृंखला क्या है? आर एस दो हज़ार सात में आ चुका है। गाय की एक प्रजाति, खनिज पट्टी, भूगर्भीय जलपट्टी, वन्य जीव श्रृंखला। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, भूगर्भीय जलपट्टी। जो लाठी सीरीज है वो भूगर्भीय जलपट्टी है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सत्रह, जिस जिले में नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है वह है आर एस उन्नीस सौ निन्यानवे, ग्राम सेवक दो हज़ार आठ, तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? बाड़मेर, जैसलमेर, चूरू, सीकर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो जैसलमेर। जैसलमेर में नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर अठारह, थार के मरुस्थल में पाए जाने वाले अर्धचंद्राकार रेत के टीलों को क्या कहा जाता है? कांस्टेबल 2018 में आ चुका है। बरखान सम रण खड़ीन। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक बरखान। थार मरुस्थल में पाए जाने वाले अर्धचंद्राकार रेत के टीलों को बरखान कहा जाता है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, राजस्थान के चारों ओर पहाड़ियों से घिरे हुए उदयपुर बेसिन को स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है? कांस्टेबल 2018 में आ चुका है। भाकर, गिरवा, भोराट, वागड़। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो गिरवा। <clears throat> Udaipur basin को में जो पहाड़ियां हैं उनको स्थानीय भाषा में गिरवा कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर बीस, अरावली पर्वत शिखर का ऊंचा शिखर कौन सा है? कांस्टेबल 2007 में आ चुका है। गुरु शिखर, शेर, रिगड़, जरगा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक गुरु शिखर। गुरु शिखर जो है अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर इक्कीस, ऊंचाई के हिसाब से अरावली अरावली पर्वत की चोटियों का सही क्रम है। पटवारी 2011 में आ चुका है। शेर जरगा गुरु शिखर, गुरु शिखर शेर जरगा, गुरु शिखर जरगा शेर, गुरु शिखर अचलगढ़ शेर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो गुरु शिखर शेर और जरगा। ये ऊंचाई के हिसाब से घटता हुआ चोटियों का क्रम है, तो विकल्प नंबर दो अपना सही हो जाता है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बाईस, मध्य अरावली क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वन रक्षक 2013 में आ चुका है। जरगा, बेराट, तारागढ़, अचलगढ़। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन तारागढ़। तारागढ़ जो है वो मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेईस। दोस्तों प्रश्नों की स्पीड जो बोलने की है थोड़ी सी ज़्यादा है क्योंकि वीडियो को मैं लंबा नहीं करना चाहता। अगर आपको लगता है ज़्यादा स्पीड है तो आप हल्की सी कम करके देख सकते हैं। तेईसवां प्रश्न है, बर्र दर्रा स्थित है। स्कूल व्याख्याता 2020 में आ चुका है। दक्षिण अरावली, उत्तरी अरावली, मध्य अरावली, मालखेत की पहाड़ियाँ। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन मध्य अरावली। मध्य अरावली में जो ब्यावर तहसील है, अजमेर की ब्यावर तहसील, वहां पर ये दर्रे हैं, बर्र दर्रा, पखेरिया, शिवपुर घाट, इस प्रकार से। तो बर्र दर्रा है मध्य अरावली में। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चौबीस, निम्न में से कौन सा किला अरावली अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं है? कांस्टेबल 2006-7 में आ चुका है। कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, नाहरगढ़, गागरोन। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार गागरोन। जो गागरोन का किला है वो अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं होकर के जो दर्रा अभ्यारण्य है उसमें स्थित है झालावाड़ जिले में।
अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 25, अरावली पर्वत श्रेणी का विकास किस काल में होना माना जाता है? सेकंड ग्रेड 2011 में आ चुका है। पी के प्री कैम्ब्रियन, मिसोजोइक, पेलियोजोइक, सिनेजोइक। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, प्री कैम्ब्रियन। अरावली पर्वत श्रेणी का जो विकास है वो प्री कैम्ब्रियन युग में होना माना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 26, गोगुंदा व कुंभलगढ़ के मध्य स्थित पठार का नाम है। सेकंड ग्रेड 2011 में आ चुका है। भोराट का पठार, लासड़िया, मेवाड़, ऊपरमाल। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, भोराट। गोगुंदा व कुंभलगढ़ के मध्य स्थित पठार को भोराट का पठार के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 27, ऊपरमाल नामक पठारी प्रदेश में निम्न में से जो जिला शामिल नहीं है वह है। आर एस उन्नीस सौ सत्तानवे में आ चुका है। भीलवाड़ा, कोटा, चित्तौड़गढ़, अजमेर, पाली। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, अजमेर पाली। ऊपरमाल जो पठारी प्रदेश है ये बिजोलिया भीलवाड़ा से भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ के बीच में है, तो यहाँ पर अजमेर पाली इससे संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 28, राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार है। वन रक्षक 2013 में आ चुका है। गिरवा, उड़िया, त्रिकूट, भोराट का पठार। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, उड़िया का पठार राज्य में सबसे ऊंचा पठार है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 29, उदयनाथ पर्वत राजस्थान के किस जिले में स्थित है? जयपुर, अजमेर, अलवर, सीकर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, अलवर। चलिए दोस्तों अगला और आखिरी तीसवां प्रश्न, उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को बिल्कुल लाइक और शेयर जरूर करना है दोस्तों। तीसवां प्रश्न है, राजस्थान का देशांतरीय विस्तार है। प्रयोगशाला सहायक 2019 और पीटीआई 2018 में आ चुका है। उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी से अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्वी देशांतर, उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी से अठहत्तर डिग्री सत्रह पश्चिमी, उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पश्चिमी से अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्वी, उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पश्चिमी से अठहत्तर डिग्री सत्रह पश्चिमी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर राजस्थान का देशांतरीय विस्तार है। और अक्षांशीय विस्तार तेईस डिग्री तीस तीन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री बारह मिनट है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो नए टेस्ट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।